दोस्तों, आप पेटीएम एप्लीकेशन यूज करते हो और पेटीएम एप्लीकेशन में आपने paytm Wallet में पैसे ऐड किए हैं, बट अब वो पैसे जो है आपको आपके Bank Account में शिफ्ट करना है या Bank Account में Transfer करना है, तो कैसे करना है ये बताने वाला हूँ। कोई चार्जेस यहाँ पे लगते हैं या नहीं ये भी बताऊंगा, तो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बढ़ते हैं वीडियो की ओर। पेटीएम एप्लीकेशन पहले ओपन कर लीजिए, फिंगरप्रिंट स्कैन करके या फिर पिन एंटर करके आप लॉगिन कर सकते हो। लॉगिन करने के बाद होम पेज आपको इस तरीके से विजिबल हो जाएगा। ऊपर आपको यूपीआई Money Transfer के कुछ ऑप्शन यहाँ पे विजिबल हो जाएंगे। उसके बाद में माई पेटीएम के कुछ ऑप्शन आपको यहीं पे विजिबल हो जाएंगे। आपका यूपीआई आईडी आप होम स्क्रीन के ऊपर या फिर होम पेज के ऊपर ही यहाँ पे चेकआउट कर सकते हो। अब वॉलेट से Bank Account में पैसे Transfer करना है तो आपको यहाँ पे paytm Wallet का ऑप्शन चूज करना है। Paytm Wallet ओपन करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे पहले तो आप आपका बैलेंस चेक कर सकते हो कि कितना बैलेंस वॉलेट के अंदर है। उसके बाद में कुछ ऑप्शन आपको यहीं पे मिल जाते हैं और पैसे Add करने होंगे वॉलेट में तो वो आप यहाँ बॉटम से कर सकते हो। बट अब हमें वॉलेट से पैसे Bank Account में Transfer करने हैं दोस्तों, तो उसके लिए क्या करना है, देखिए बैलेंस के नीचे ही आपको यहाँ पे जो चार ऑप्शन दिख रहे हैं उसमें से दूसरा ऑप्शन यहाँ पे Transfer टू बैंक का आता है। अब इसके ऊपर आप देख सकते हो नो फी दिया गया है, तो जैसे ही आप सिलेक्ट करोगे अमाउंट आपको एंटर करना है। अब हमारे पास बैलेंस जो है 2000 का है, तो यहाँ पे आप 2000 भी एंटर कर सकते हो। आपको अगर 1000 करना होगा तो 1000 भी आप एंटर कर सकते हो। आपके ऊपर है कि आपको कितना Transfer करना है। अभी फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली आपको 2000 करके दिखा देता हूँ और कोई चार्जेस लग रहे हैं या नहीं ये भी दिखा देता हूँ। वैसे नो फी तो आपने स्टार्टिंग में ही देख लिया होगा। यहाँ पे अमाउंट एंटर करने के बाद प्रोसीड के ऊपर टैप करना है। अकाउंट आपको नेक्स्ट पेज पे सिलेक्ट कर लेना है कि कौन से अकाउंट में आप पैसे चाहते हो। तो आपका अकाउंट यहाँ से सिलेक्ट होने के बाद आपको आगे बढ़ जाना है। तो यहाँ पे अकाउंट सिलेक्ट कर लेते हैं। अकाउंट सिलेक्ट करने के बाद ऑटोमेटिकली नेक्स्ट पेज यहाँ पे आ जाएगा। अमाउंट आप चेक कर सकते हो कितना अमाउंट हम Transfer कर रहे हैं Bank Account में। चार्जेस यहाँ पे कितने लग रहे हैं आप देख सकते हो दोस्तों, जीरो चार्जेस। कोई चार्जेस यहाँ पे हमें बिल्कुल नहीं लगेंगे अमाउंट अगर हम वॉलेट से Bank Account में Transfer कर रहे हैं तो। प्रोसीड ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है आपको। प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर दिया है। यहाँ पे आपको वन टाइम ओटीपी रिसीव होगा। आप देख सकते हो ओटीपी रिसीव हो चुका है, तो ओटीपी एंटर करके वेरीफाई करना है। ओटीपी यहाँ पे एंटर कर दिया है, वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे और अभी आप देख सकते हो दोस्तों money send to bank successfully का यहाँ पे ऊपर मैसेज आ चुका है। अगर मैं यहाँ से एक हटा देता हूँ, पीछे अगर हम जाते हैं तो अब आप पेटीएम बैलेंस चेक कर सकते हो, जीरो है। तो दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स आपको भी फॉलो करने हैं अगर आपको Paytm Wallet से आपके Bank Account में पैसे Transfer करने हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, यार लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, काफी हेल्पफुल साबित हो सकता है। जाते जाते चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।